दोस्तो मैं नीलं श्टीचिंग आइंट बिटीशन में आप सबका स्वागत करते हुआ दोस्तो आज मैं अस्तर वाले बिलाउज का नाप आप लोगों को बताने जा रहे हुए पहले तो नाप ना बता हम है। पहले हम बिलाव जो चैशक है ऐसे नापे लेक कितनी है देखिए 17 इंच है चैशक यह 17 इंच की है और लंबाई है साही 13 है 14 इंच की हमें त्यार चालिए और गला देखिए 6 इंच का है और हम यह बाजी को 13 बीच हमारी यह देखिए यह 6 इंच की बाजी के तीरा है ऐसे कटिंग है और कंधा देखिए हम यह रखेंगे कंधा है देखिए 12 इंच की कंधा यह नाप है और हम आप लोगों को बिलाव की कटिंग बताने जा रहे है देखिए अभी हमारे पास यह कपड़ा है और हम इस कपड़ी को ऐसे देखिए इस कपड़ी को हम आज से कटिंगे हम फोल करने वाला बताएंगे कि नीचे से उसी नाप की रितार से बाडिंग बताएंगे 14 इंच की बिलाव जगर हम चाहिए तो हम ऐसे फोल करके रख लेंगे यह देखिए पीछे का पला हम पंदर रख लेंगे कि आजी इंच हमारे उपर कंद्र में सिलाई चली जाएगी और आजी इंच नीचे तो 14 इंच का यह बिलाव ज़िए प्यार चाहिए तो हम इस तरह हम कपड़ी को रख लेते हैं यह नाप के मंदर यह है इसमें चोड़ाई देखिए पंदर फिर हम इसकी ऐसे कटिन कर देखिए और जो आगे कपला है वह भी हम इसी जैसे निकालेंगे तो हम आगे कपला एक इत बड़ा रख लेंगे इसकी बैक वाले में प्रोड़ी से हमें जो आगे प्लेट वगर पड़ती है इसकी वज़े से चुप हम इस थोड़ा सा बड़ा रखना पर चाहिए दोप्टों अब हम यह इस तरह ऐसे देखिए कटिंग कर लेंगे फिर हम देखिए ऐसे पोल कर लेंगे अब हम इसकी चेश्क था तो हम इसकी चौड़ाई साढ़े दस रख लोगे क्योंकि दो तील इंच हमें ज्यादा कपड़ा रखना चाहिए ठीक है दोस्तों अब इस तरह यह रख लिया अब हम इसकी आइसे करके निशानी लगाएंगे अब हमारा इधर से यह देखिए हम इधर से कंदे के निशानी लाएंगे कंदा रखेंगे नों साढ़े पांच और धा इंच का यह गड़ा हम बाजू के तीरा साढ़े पांच ही रखेंगे इसे करके यह निशानी देखिए और यह यह से यह से खोने पे ऐसे करके यह निशानी है और हम गला आगे का छे रखेंगे अब इसको कट कर दोंगे यह गला गले की कटिंग हुआ ही और हम ऐसे करके देखिए अब ऐसे हम पट कर दोंगे अब दोंगे कर दोंगे कर दोंगे कि अब अब ने इसको कटकर लिया है अब जो मारा इसे ही कटकर लिये मारा इच्छे का देखो चोटा है और आगे वाला पल्डा बढ़ा है अब हम इतनी पैल्ट में आज तर काटेंगे तो बादिये पताएंगे अब देखिए हम यह बादू की कटिंग जैसे ही हमारा इंहरा कप्रवचा इसी की हम ऐसे करके बादू की कटिंग बादू चोटी चाहिए बादू देखिए इतनी इंच की है चोटी तो इसकी कटिंगा तब आदो इंच की बादू की लंबाई है ठीक है तो हम इसी कोडिंग पर लेस्ट हमारी कि इस बाजु में देखी आज रगानी है तो इसलिए हमें यह बाजु चोटी लगए चौड़ाय को प्रफ दीए को पोड़ कर दियो चौड़ाय कम कर दूद्ध कर दो दस हमारी आजानी चलेए सब्सक्राइब कर लिए कि अपड़ा प्रेस नी कर जाए इसकी निस्तानी आते ले लेंगे कि अपड़ा से रख लिए हैं और हमारों अब हमें यह चोड़ाई जो है हमें को धाय इंच की चाहिए फिर भी गेरिंच तब ज्यादा रख रहे हैं चाहिए नबाई रख रहे हैं और चोड़ाई यह 10 है और हम इंच निशानी लगा के देख्टी आइसे निशानी लगा लेंगे बादी और इसे कटिक कर दो कर देख्टी दोस्तों यह बादी की कटिक हो गई है इसमें हमारे लैस रख जाएगा अस्तर की कटिंग बताएंगे अस्तर की हमारा इसी तरह कटिंग होगा हम रख के कि दोस्तों यह मारा अस्तर है अस्तर को भी हम इसी तर लख लेंगे एक इंच का छोटा बड़ा और इसको भी हम इसी तरह कोड़ कर लेंगे और हम इसकी निशानी लगाएंगे चाहिए तो आपको अपना जो यह कटिंग है यह रख की काट लीजिए देख्टी ऐसे भी आप निशानी लगा सकते हैं जो हमने काटके निकाल दिया हैं यह भी रख के आप निकाल सकते हैं ऐसे जो हमने रख आइसे कर दिशी कोड़िंग हम इसके निशानी लगा लेंगे इसके निशानी यह रख के निकाल लिया है और इसकी हम कटिंग कर देंगे अब हम इसकी कटिंग कर रहे हैं जड़ा जू है यह इसकर वाला हमारा कट गया है पीछे का है और यह आगे की कटिंग है और हम आगे की कटिंग बैट वाला कटेंगे बैट वाली बिलावज की कटिंग है ऐसे हमें यह रख लिया है जो बड़ा है पला वह हम इसकी साथ रखेंगे अब देखिए यह हमारा बड़ा है यह चोटा बाला है थोड़ा सा और यह बड़ा है इसी पर हम आपके रख लेंगे असी रखे और में इसकी कटिंगे देला हमारी यहां से साधी 13 पर यह हम रखनेंगे और इधर जो हमने इस साधी 5 का यह काटा और इभर हमारा जीसे साधी 11 तो ये साधी 12 तेवर इंच की हमें टेपर होना चलिए ये बैट की निशानी उसकर रहा है ऐसे बैट की निशानी है और फिर हम इसे कट करने है ये बैट की हमारी कटिंग हो गई ये बढ़ी है ये आगे कपला हमारा निकल गया और हम इसकी निशानी ऐसे कटी पहले कम हम इसे ऐसे रख लेंगे आगे विलाज की जो हमारे फ्लेट होती है आगे पढ़ती है उसकी निशानी आपको बता रहे हैं जैसे ये देखे और इसकी चैए विलाज की निशानी देखेंगे ज़गे जो हमारे फ्लेट है ये इसकी नौल्पर इसे तरह इदर भी इसानी आपके प्लेट की निशानी लगा अब देड़ के फ्लेट इसे प्लेट लगात Land इधर भी इसी तरह सीधी प्लेट देखें एलगगे इस लगगे सीधी प्लेट है फिर 1,5 इंची छोड़के हम इसी तरह यहां से थोड़ा सा उपर होना चाहिए यह देखें डेल ले लो चाहिए दो इंच से भी आप ये प्लेट की सीधा से ले सकते छोड़ के देखिए ऐसी तरह इधर भी लेना है इस कोने से थोड़ा हटके और दो इंच पर ये सीधी प्लेट में चाहिए देखिए दो इंच सीधी प्लेट ऐसे हमारी प्लेट होगा है और यहां वादी प्लेट भी हम दो इंच से ऐसे देखिए और यहां से ऐसे रखिए हमारी तरह की होगया जो इसको प्लेटे देखिए तारी ऐसे रहेगी हम ऐसे जोड़ने और देखिए पीछे का पला है हमारा हम ऐसे पहले तो गला बड़ा करेंगे देले की नबाई देखिए इसी तरह अस्तर भी हम इसको रखिए ऐसे गला पीछे का देखते हैं गला पीछे का हमारा यह चाहिए हमें जोड़ने गला चाहिए और गले की गुलाई देखिए ऐसे करके ऐसे बिला लेगे देखिए और लंबाई चैनले चौदें चौदें सब्सक्राइब तेरन अब हम इसकी यह कटिंग कर लेंगे अब प्लेट की निशानी जो पीछे लगती है उसको देखिए वेरे की गुलाई अब प्लेट की निशानी यह ऐसे करके लेट की निशानी लगा रहे हैं अब हमने यह पीछे कपला ऐसे हमें रख लिया है और प्लेट अपीछे निशानी जो पीछे प्लेट ऐसे लख लिए जाए आवे की तरफ मैंने डेव इंच बोला यह पीछे की तरफ है तो एक लेड़े लेना एक गले की तरफ से एक इधर लेके इंची टेव ऐसे रखके फिर प्लेट की निशानी लगेगी देखिए दस पर सिखी एक लेके अर्स्तिकर की और इसी तरह इधर भी एक इंच का एक वाजू की तरफ से दस पर से सीघी लगाए लेके अब अस्तर बाजू का भी अस्तर इसी तरह क्टिंग कर लेंगे के यह हमने वाजू कटी हुई है। इसी तरह अस्तर की भी कटिंग कर Let it लेंगे की सबस्यारे क्या और इसे बढ़र कर लेंगे है nggak भी ज़िए हमने बाल कर लिया और इसी तरह इसको हम रख तो नो बाजू हमारी इस तरह निकला आईगी हमेशी तरह इसकी कटिंग कर लेंगी रखती गया है यह हमारी कटिंग हो गई है ऐसे कटिंग दो बाजू इसमें से ऐसे कटिंग कर आएगी यह हमारी बाजू हो गई आपक्रवब देखें बुद्धोस्तों अब इसकी स्टीचिंग हो भी कुछी निक करेंगे इसका स्टीचिंग का अगली वीडियो में हम आप लोगों को दिखाएंगे दोस्तों बिलाज की कटिंग और पलेटो की निशानी में आप लोगों को बताया और स्टीचिंग करने के लिए अगली वीडियो में इसको डालूंगी दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आई लाइक करना, सस्क्राइब करना वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू